अब आपको लिए चलते हैं बाबा विश्विनात्थ की नगरी वारनसी जहां बाबा के धाम में बीते दो वर्षों में भक्तों के आने का नया रिकॉर्ड बना है रोजाना बाबा के दरबार में लाखों भक्त दर्शन करने के लिए आ रहे हैं और यही वज़े है कि काशी कॉलिडोर बनने के बाद करी 12 करोड 92 लाख से ज़्यादा श्रद्धालो बाबा विश्वनात के धाम में दर्शन करने के लिए पहुँच चुके हैं। कि दसंबर के अंध तक भक्तो का याखड़ा 13 करोड को भी पार कर सकता है। क्या बच्चे, क्या बुजर्ग, क्या महिलाएं और क्या पुरूश हर कोई बाबा के दर्बार में दर्शन के लिए खिचा चला आ रहा है। कि यही वज़े है कि इस बवित्रधा में आने वाले श्रधालों की संख्या ने कीर्थिमान रच्च दिया है। मौजूदा इस्थिति की बात करें तो बीते दो सालों में श्रधालों की संख्या में लगातार काफी वृद्धी देखनेों को मिली है। मुख कारपालक अधिकारी सुनिल वर्मा की अगर बात करें तो ये एक रिकॉर्ड ग्राफ देखनेों को मिला है। अबा विस्थनात धाम में आने वाले श्रधालों को लेकर और सुनिल वर्मा के अनुसार दिसंबर लास्ट दो हजार तेश तक ये संख्या तेरा करोड के पार हो जाएगी। काशी कॉरिडोर का लोकारपन 13 दिसंबर 2021 को प्रधान गंत्री नरिंद्र बोदी ने किया था। जिसके बाद यहां आने वाले बाबा के भक्तों की संख्या साल तर साल बढ़ती ही चली गई। आंक्रे भी इसी बात की गवाही दे रहे हैं। 13 दिसंबर 2021 से 31 दिसंबर 2021 तक 48,42,700 भक्तों ने बाबा विश्विनात के दर्शन किये। पिर जनवरी 2022 से दिसंबर 2022 तक 7 करोड 11,47,000 शुद्धालों ने दर्शन किये। वहीं जनवरी 2023 से 6 दिसंबर 2023 तर पांच करोड 32,35,000 लोगों ने बाबा के दर्बार में हाजिरी लगाई यानि काशी धाम का विस्तार होने के बाद से अब तक 12,92,24,700 भक्त बाबा के दर्शन कर चुकी है इंश्रधालों में कोई रोजी रोजगार की तरक्की के लिए बाबा से आशिर्वात मांगने आता है तो कोई परिबार के खुश हाली के लिए तो किसी ने अच्छे स्वास्त और किसी ने संतान प्राप्ती के लिए बाबा के सामने अपनी छोली फैलाई है कि यह बारा कोipes आने का यह जो भी अपना तल्यागा था पूरा है पूरा के पूरा हो जाता है इहां कि बहुत सांत में हर दूख हो इंसान का पूरा हो जाता है शुद्धा बहुत अच्छा है हर चीज सिस्टेमाइटिक है पुलिस करके रखा है कोई काशी विश्वनात कॉरिडोर बनने से पहले भक्तों को तंग गलियों की वज़ा से मंदर तक पहुंचने में दिक्कत होती थी एक समय में कम लोग ही दर्शन कर पाते थे और दर्शन के लिए काफी देर तक कतार में खड़े होना पड़ता था मगर जब से काशी विश्वनात कॉरिडोर तयार हुआ तब से बाबा विश्वनात के दर्शन भी सुलब हुए हैं और लोगों को ज़्यादा देर तक लाइन में इंतिजार भी नहीं करना पड़ता है तो काफी पहले से आ रहे हैं क्योंकि प्रयागराज की रहने वाले हैं तो पहले इतना इंफ्रास्ट्रक्टर इतना डेवलप्मेंट नहीं देखने को मिलता था पर अब रिसेंटली जो देखने को मिल रहा है उससे काफी अच्छा लगता है मुझे लगता है यह सब देख के जो हमारी युवा पीड़ी है वो और भी ज्यादा मोटिवेट होगी अध्यात्म के साथ आधुनिकता के संगम से नई काशी त्यार हो रही है जिसके तहट देश और दुनिया से आने वाले भक्तों के ठहरने, खाने पीने, ट्रांस्पोर्ट और सुरक्षा के इंतजाम को भी पहले के मुकाबले काफी दुरुस्त किया गया है ताकि श्रधालों को किसी तरह की दिक्कत और परेशानी ना उठानी पड़े और उनकी ये तीरत यात्रा हमेशा के लिए यादगार बन जाए वारणसी से ब्रजेश कुमार के साथ लखनाव से शिल्पी सेन के साथ गुड न्यूस टुडे